हालो माध्य इंविस्टेर्स एन स्टुडेंट्स तोड़े वी आर गुएंग टिस्कूस अबाउट आलोग इंडस्ट्री आलोग इंडस्ट्री इधर बहुत जाता चर्चा में है पिछले कई सारे ट्रेडिंग सेशन से इसमें लगातार लोगर सर्कृट लग रहा है पहले मै आपको थोड़ा अलोग इंडस्ट्री के बारे मता दूं एक समय बहुत अच्छा शियर था इंडियन स्टॉक मार्केट का काफी फेद था लोगों का इसके उपर काफी बड़ी कंपनी थी इंडिया के टेक्स्ट्राइल इंडस्ट्री की और यह वो कंपनी थी जिसने ना सि से ज्यादा स्टोर ओपन करें और काफी अच्छा परफॉर्म किया बस इस कंपनी के साथ गलती यह होई कि यह अपने विजनेस एक्सपैंड करने के साथ साथ अपनी डेट को बहुत तेरी से एक्सपैंड करते चले गया और डेट टो एकुटी रेशियो खराब हो गया साथ साथ इनका जो भी प्रॉफिट आ रहा था वो सारा का सारा डेट में अपने डेट के इंट्रेस्ट को रिपे करने में बबाद हो रहा था तो इस तरह से धीर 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 कंपनी जो है वो बैंक्रप्सी की कगार पर आ गई और यह इनका डेट बढ़ते बढ़ते थर्टी और अंत में वो डेट बर्डेर इतना ज्यादा हो गया कि का कंपनी जो है वो बैंक्रप्ट होगी अभी कुछ समय पहले जिएम फैनेंस और बेसिकली रिलाइंस इंडस्टी ने इसमें मैजॉर्टी स्टेक होल्डिंग लिए है तो प्रफरेंशल से रिशू किये गए है रि उसको अगर हम लोग एकुटी शेयर में कंवर्ट करेंगे तो अप्रॉक सेवेंटी परसेंट की होल्डिंग रिलाइंस इंडस्टी के पास आ चुकी है और अगर आप उसकी विस्टी की लिस्ट में जाके साइट पर जाके देखेंगे तो अप्रॉक साहथ 37 परसेंट की शे लेवल से बढ़ना सुरू किया और पचास रुपए के उपर तक 55 रुपए तक के आसपास के लेवल को इसने टैस किया और वापस फिर महां से अभी कुछ लगातार ट्रेडिंग से लगातार करेक्ट हो रहा है और लगबख 26 अटाइस के आसपास का लोगाया है तो अब सब मज़ लेते हैं कि आलोग इंडेश्री क्या है कैसे काम करती हैं कि यह में इंश करना का इंवर्समेंट होने के बाद क्या यह जह बहतर कप्था कंपनी बन गया आगे चलके कि बारे ब्लुचिप स्चौल के बात करते हैं इस वीडियो में तो आए कि तो समस्तित में क्या का Wi लेना चाहिए तो आलोग इंडस्ट्री एक इंडियान इसो सर्टिफाइड कंपनी है टेक्स्टाइल मैनुफाक्ट्रिंग कंपनी है बेसे इन मिंबई इस में बिजनेस इन वाल्स वीविंग निटिंग प्रोसेसिंग और लगबग 26 परसेंट अपने प्रड़क्ट को और अमेरिका एशिया आफरीका इन सब जबों के देश सामिल है इसमें प्रेलाइंस इंडस्ट्री एंड जेयम फैनेंस लिम्टेड ने इसको अल्री टेक ओवर कर लिया है अक्वायर कर लिया है जब बैंकरसी फाइल करी थी इस कंपनी ने और बड़ी अच्छी बात यह है कम्पनी की क्योंने कि कंपडियों के भाव खरीद लिया है और इनस्ब्सी जतना पैसा इंडस्ट्री ने छुद इन्वेस्स किया उतना दसाद अपने घर में बच्छों की साधी में उससे ज्यादा पैसा खर्ष कियाओ अब आपरोक्स धाई-300 क्रोन के असपास पैसा रिलाइंस इंड़ेस्ट्री ने खुद लगाया है साड़े 500 क्रोन के असपास ने उन्होंने इस कंपनी को खरीदा है जिसमें से बाकी सारा पैसा डिफ्रेंट डिफ्रेंट बैंक्स ने दिया है अब यह देखना है कि रिलाइंस इसको कैसे करता है और रिलाइंस पिछले एक-दो साल में और एगर और शॉर्ट रम की बात करेंए पिछले एक-दो में दुनिया की सारी दिगज कंपनीयों से नहीं अन्होंने डील करी और बड़े बड़े जितने भी इन्वेस्टर्स हैं अमेरिका के वोग के उन्होंने काफी ज्यादा एंड रलाइंस इंडस्ट्री में और मोटा बैमानी मार्क जुकरबर्ग को अभी वैल्स में पीछे इन्वेस्टिंग के गौर्ड है उनको भी नेट वेल्थ में पीछे छोड़ दिया है क्योंकि रिलाइंस की मार्केट के अप्लाइजेशन बहुत तेजी से बढ़ रही है उसका शेयर प्राइस 2000 के आसपास आ गया है और मेरे खाल से शेयर प्राइस ने चलना शुरू किया था और अग्रिसिव यह बढ़ रहा है लास्ट ट्रेडिंग सेशन में भी तीन पर्सेंट का जम पाया है रिलाइंस इंडस्टि में तो रिलाइंस ने अपने मार्केट के अप्लाइजेशन को तीन गुना कर लिया है और इंडिया की पहली अपनी बन गई थी जिसने इंडिया में दस लाग करोन की मार्केट केपलाइजेशन को पार किया और अब वो तेजी से बढ़ते बढ़ते काफी ज्यादा नेट के अप्लाइजेशन लेकौत बुटा बैंबानी अल्य दुनिया के काफी अमीर लोगों में सुमार्त थे और इधर उन्होंने अपनी रैंकिंग को बहुत ज्यादा इंप्रूफ किया है और सुने में यह आ रहा है कि साइद अभी वो मार्क जुकरबर्ग की नेट वेल्थ को भी पार कर देंगे तो इस तरह से एक जो प्रमोटर आलोप इंडस्ट्री में जुड़ा ह है इसका बहुत बहुत बहुतरी ट्रेक रिकॉर्ट रहा है इंडिया की सबसे बड़ी कंपनी है तो इसलिए लोगों का थोड़ा बरूसा बड़ा अलोप में और इसका शेयर ने जहां पर तीन चार रुपए के लेवल पर आ गया था वहां से बढ़ते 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 रुपए के उपर तक के लेवल दिखा दी है बहुत शॉर्ट पीरिड में और महां पर लेकिन इसकी वैलूइशन काफी अग्रेसिव हो गई लोगों को लगा कि साथ योगो प्राइज है प्लस कुछ लोगों को यह भी लग रहा है कि साथ इसमें कुछ बड़े बुरूकर् है और जो प्राइस को इसके मैनुप्लेट कर रहे हैं सेवी की नजर है अलोग इंडस्ट्री इसके प्राइस पर तो देखना यह है कि सेवी क्या कुछ आगे चल कि कोई एक्शन लेती है कि नहीं लेती है अब फिलाल के लिए आप ही कह सकते हैं कि वापस इसके शेयर लगाना शुरू किया है तो देख अब को समझने वाली बात है क्या यह अपने अपर सर्केट को कॉंटीन्यू करेगा या फिर हमें इस लेवल पर पर चेस करना चाहिए या नहीं करना चाहिए यह एक दो विधा की बात है तो वह अम लोग अंत में इसको समझेंगे इस इस अंपट्र टेक्स्टरिंग प्लांट दे कंपनी बिगॉपलिक इन 1993 पहली बार 1993 में अपने आपको लिस्ट कराया था बॉंभे स्ट ओक्षेंड में ना स्टॉप्ट टेंग में आईप यह था जो सिर्फ मातर 4.5 पाइप यह था वह 4.5 करोन एक था तो अटक्पनी ग्ल और रिलाइंस ने 37% स्टेक अभी-अभी अलोग इंडिस्ट्री में पर्चेस किया है प्रिफिरेंशल से रिसकों अगर हम एकुटी शेयर में करेंगे तो इस्सेधारी लगवाग 70% के आसपार पहुच जाएगे अब इस ओन बाइंस इंडस्ट्री जेवन फैनेंस भी इसमें कुछ थोड़ी बहुत हिस्सेधारी रखते हैं जिन्होंने इस कंपनी का स्टेक अक्वाइर किया है रिलाइंस के साथ और रिटेल रिटेल बिजनेस्स में आलोग इंडस्री काफी महारत हासिल है और आलोग की इंडिया में और यूके में स्टोर ट्टी यून के नाम से इन ऊटर सेसे और आलोग नियूटी परूसेंटियोइन ग्लोबल अलोग लोगुल्टिट चोल्फिक जिसमें से डोसू दले जोके ब्रैंड ऐन्यूं के नाम से यूटेया मैं आशले नाम से 207 बेंदेर सामश् है यह इसका रेवन्यू दिया हुआ है मिलियंस में बारा बारा बिलियन यूस डॉलर का 2020 का इसका रेवन्यू था नेट इंकम 4.8 बिलियन की थी नंबर ओफ एंप्लोईज 20 थाउजन है सब्सेड़ी इस की ग्लोबल आलोग इंपेक्स अलोग अप्रेल लिम्टेट अलोग इंफ्रस्ट्रेक्टर लिम्टेट इस्टोर 21 को लिक्विडेट कर दिये गया था 2017 में और उनके स्टोर की इसकर रहते हैं इनकी मिलिटास के नाम से मैनुफाक्टरिंग है जिसमें 100% सब्सेड़ी आलोग इंडेस्ट्री की तो यह एक इंटरनेशनल कंपनी थी इनकी चेक रिपब्लिक में थी जहां पर मैनुफाक्ट्रिंग होती थी आलोग इंफ्रस्ट्रक्ट्टर के नाम से भी हैं पट्रोजिक्त्रे प्रीच आलोवeger इंडेस्ट्री में में चाची कम्पनी चाथी है जिसमें उनके कुछ प्रजेक्ट्स हैं पैनिसुला बिजनेस पार्क मुंबई में अश्फ३ोर्ट रॉयल मुंबई सेंटल मुंबई आश्फॉर्ड प्लाजो मुंबई डोटस कॉ तो दोस्तों आपकोड़ाइस के टेक्निकल और फंडामेंटल के उपर हलकी सी निजरे डाल लेते हैं बहुत जारा डेटेल में बात नहीं करेंगे सिर्फ इतनी बात करेंगे जितनी आप असानी से समझ सकें दोस्तों अलोग इंडस्ट्री के कुछ प्रोड़क्त काफी सांधार प्रोड़क्स हैं के अपरेल्स बनाती है वेड़ स्रीट पिलो कवर काफी बड़ी प्रोड़क्त रेंज है सिल्वासा में इनका बहुत बड़ा प्लांट लगा हुआ है जिसकी काफी अच्छी है नवी मुंबई में इनका प्लांट है वापी में वेविंग और सबसे बड़ा जो समय एडवांटेज आलोग इंडस्ट्री को साथ मिल रहा होगा क्योंकि इन्होंने अभी इधर रिसेंट अपनी बैलन्स रीट प्रब्रि कोड करती थी जिसकी कॉस्ट अप्रॉक्स 2000 के आसपास आती थी वह उसकी वन थर्ट कॉस्ट पे रिलाइंस इंडस्ट्री अनिया लोग इंडस्ट्री बनाकर गवर्मेंट को प्रवाइट करा साड़े 600 रुपे के असपास और लोगों का यह मानना है कि साइज उसकी जो मैन साइज पीपी किट हमारे आने वाले वस्तरों के जिस तरह से हम लोग अभी टीशर्ट शर्ट जीन्स पहनते हो आगे चलके साइज अपने आपको सेफगार्ड करने के लिए हम लोग पीपी किट पहन के बाहर निकलेंगे तो भगवार न करें कभी ऐसा दिन आये लेकिन ऐस जो भी गौर्वर्मेंट डेप्लॉई बाहर निकल के काम करते हैं उनके लिए भी कंपल्शरी कर देगी और क्योंकि यह डिस्पोजिबल होता है एक बार आप सुन्हाल करके आप इसको डिस्पोज कर देते हैं इसलिए इसकी डिमांड बहुत जादा तेजी से बढ़ने वा करेगी अगर कंपनी को अच्छे से ऑपरेट करना है तो यहां पर इसकी डिमांड बहुत तेजी से बढ़ती ही देख सकते हैं माने वाले कुछ दिनों में तो यह इसका में ट्रम कार्ड है अलोग इंडिस्ट्री का जिसके बिसेस पर इसके स्टॉक प्राइज में काफी जं हो गया है तो यह इनका में प्रॉब्लम था आइस के स्टॉक प्राइस पर एक नज़र डालते हैं जैसा कि आप अपनी स्कीन पर देख पा रहे हैं अलोग इंडिस्ट्री के बिस्ट्री में यह रेट हैं दोनों में 5% का अपर सर्केट है इस विजिए से प्राइस डिफरें है आप देखें कि इस दिन जब यह तीन रुपए 25 पैसे के आसपास ट्रेट कर रहा था 30 जनुरी को तेजी से इसमें एक जंप आया और इसी दिन इसमें अप इसके प्राइस में बहुत तेजी से उच्छाल आया और 20 फरवरी तक आते आते यह 16 रुपए के आसपास आया आपका 58 रुपीज 55 पैसे का और उसके बाद फिर लगा ता डाउन ट्रेंट पर चल ला है स्टॉक और कल के ट्रेडिंग सेशन में इसमें पहली बार वापस अपर सिर्कृट को टेस्ट किया है 26 रुपए 5 पैसे का लो लगा है तो यह इसका वन यर का चार्ट है अगर टू यर का देखने की कुछिस करें तो आप देखेंगे एक दम फ्लाइट था इसका रेट चार रुपए तीन रुपए चार रुपए तीन रुपए के आसपास ही और बीच बीच में तो इसका इसने एक रुपए बटालिस पैसे का लो भी लगा लिया था अक्टूबर 29 मे सिर्फ एक रुपटालिस पैसे के प्राइस पर यह आ गया था तो कि डेट बर्डन बहुत जादा था लोगों को लगा था कंपनी बिल्कुल खताम हो गई है पांस साल का अगर आप देखें सेम कंडिशन पिछले पांस साल में भी इसने इंवेस्टर्स को बहुत निरास किय है तीन रुपए दो रुपए एक रुपए पच्वन पैसे तक के लोग आपको दिखाई दे रहे हैं आपके स्क्वीन पर और अगर हम इसका 2000 से लेके अभी तक का ग्राफ देखें तो आपको लगेगा कि इसने इंवेस्टर्स को कितनी बुरी चोट दिये आप देखें यह यह डिवीडेंट भी इशू करता था डिवीडेंट दिया है और डिवीडेंट देने का ट्रैक रिकॉर्ड्स का 2014 तक चलता रहा था तीन रुपए का उन्होंने डिवीडेंट दिया था 2013 में और उसके बास से डिवीडेंट आना बंद हो गया राइट इशू भी दिये थे इस कंपनी ने काफी सारे राइट इशू दिय है तो और इसका फेस फैलू रेलाइञे कि अक्वायर करने के पहले दस रुपए गाता और जब रेलाइञे प्रम कर लेया इसके बाय करी गई तो इसकी फैस कर दिया गया यानि कि 90 जो पटेंशल है जो इसकी 90 की वैलेशन ती उसको खतम कर दिया गया है रिस्ट्रेक्षरिंग में और एक रुपए की फेस वेलू पे इसको वापस रिलिस्ट किया गया है स्टॉक मार्केट पे तो यहां आप देख सकते हैं प्रिजेंट मार्केट के अप्लाइजिशन 6,000 करोण के असपास की है और जब यह 55 रुपए चल ला था तो लगबग 11-12,000 करोण की इसकी मार्केट के अप्लाइजिशन थी और इंडस्ट्री पी 3 रुपए का है इसका EPS 25 के असपास चल ला है फंदिंग पर शेर 25 रुपीज है और पी 1 है फेस वैलू एक रुपए कर दी गई है दोस्तों अब हम लोग BSC की वेब साइट पर आ चुके हैं Bombay Stock Exchange की साइट पे हैं अलोग इंडस्ट्री इंडस्ट्री इस फिटी टूवीग हाई जो BSC पे लगा है वह एक सट रुपए चालीस पैसे तक गया है लोग इनका एक रुपए चालीस पैसे का है जो कि मैंने अभी आपको दिखाया था पाच परसेंट का सरकेट है इस पर अपर साइट और लोवर साइट दोनों तरफ से पाच परसेंट का सरकेट रखा गया है क्योंकि इसकी प्राइस में स्टॉप प्राइस में बहुत ज्यादा व्लेटिलिटी है इसकी EPS को एक बार समझ लेते हैं अर्निंग पर शेयर 25 रु पर इसका EPS निगेटिव था अभी तक रिलाइंस ने इसकी या लोग इंडस्ट्री ने खुद अभी अपनी बैल सीट प्रॉपर ली डिस्प्रेंट नहीं करी है और इस्ट्रेंट के बाद एकुटी शेयर में काफी ज्यादा फेर बदल हुए इसलिए जो 25 रुपर का इस ठीक है पर लेकिन क्योंकि यह टेक्निकल ग्राउंस पर बनाया है रिस्ट्रेंट के बाद एकुटी शेयर में काफी जाता है फिर बदल हुआ होगा नंबर आफ शेयर काम हो गया होगा तो इसकी वज़ेसे यह आपको देखने को ऐसा मिल ना है यहाँ पर हम इसके रेव 500 करोण के आसपास आया और नेट प्रॉफिट माइनस 153 करोण हो गया फिर दिसंबर वाले क्वर्टर में 2019 में प्रॉफिट रेविन्यू बढ़ा लेकिन खर्चे और बढ़ने के विज़े से प्रॉफिट और ज्यादा माइनस में हो गया आप देख रहें कि इसका EPS जो था हमें समझt था कि कि या हम इसवर में यह नहीं तो दोस्तों pequeña basic सबसे दोस्ते हैं और मेरा न चींगला प्रॉफिश्ट सबसे इन मेरा ना चाहिएक कि लिए सबसे बतादेता हूं सबसे पहली बात यह कि आगरा में इक इनुड़िई में इन्वेस्ट करना है तो हमारे लिए विटेल इंवेस्टर के लिए सबसे सेफ होता है इंडेक्स फण आप अपने पैसे को इंडेक्स करिए या फिर किसी अच्छे डावसिफाइड मुचिल फण में इंवेस्ट करिए क्यूंकि पर्टिकुलर एक या दो स्कुट में हम उसको अच्छे से ट्रैक नहीं कर सकते हैं और आप विजनेस करते हैं जौब करते हैं आपके पर अपनी एकस्परटीज नहीं है धितनी की फट मेंजर के पास है तो अच्छा तरीका यह होगा कि अगर आपको वेल्थ क्रीट करना है तो आप किसी इंडेक्स फंड में या नेफटी में सेंसेक्स में या तैवसिफाइड mutual fund में invest करें लेकिन इस्टिल अगर आप equity में thrill करना चाहते हैं और आपको लगता है कि मुझे खुदी research करना है और उता चड़ा देखने हैं इसमें मुझे मजाता है तो आप इस particular share में invest कर सकते हैं लेकिन अपने total portfolio size का बहुत ज़्यादा 5% से ज़्यादा आपको इस तरह के stocks में invest नहीं करना चाहिए अगर आपके पास total 100 रुपे invest करने के लिए हैं तो आप 5 रुपे इस तरह के stocks जो बहुत ज़्यादा risky और volatile stocks होते हैं उनके लिए आप निकाल के रख लिए और इस लेवल पर थोड़ा invest कर सकते हैं अगर आपने फॉर एक्जामपल 100 रुपे इस लेवल पर बाई करें तो मैं कहूंगा कि आप फिर 20 रुपीज के आज पास के लिए 200 बाई करिएगा और अगर आपको वापस यह 15 बाई करिए इस तरह से आप अपनी quantity को गिरते हुए में बढ़ा सकते हैं वह जनरली हम लोग average करनी की सला कभी भी कुटी में नहीं करते हैं क्योंकि falling knife को कभी पकड़ने की process नहीं करनी चाहिए लेकिन क्योंकि हालोग industry में reliance जैसी दिगज प्रमोटर ने entry करी है और इस ले अगें फिर से आप अपने investment करने के पहले किसी financial consultant से सला जरूर कर ले और जो लोग मेरे द्वारा अपना portfolio बनवाना चाहते हैं मुझे अपने financial consultant hire करना चाहते हैं वो description में दिए गए number पे अपनी query WhatsApp कर सकते हैं और हमारी team से सला ले सकते हैं और मैं personal उनका portfolio बनाऊंगा आप हम प्लाहन में mutual funds में equities में investment कर सकते हैं तो दोस्तों उमीद है कि आज का वीडियो आपको काफी informative लगा होगा आपको कुछ नई चीजह सीखने को मिली होगी और हम लोग हर वीडियो बनाने के लिए काफी research करते हैं काफी मेहनत करते हैं तो आप हमारे वीडियो को like जरूर प्रीक करते हैं